नमस्कार, प्रेमचंद की लिखी कहानी है पंच परमिश्वर मानसरोवर के सात्वे भाग में तो ये आती ही है साथ ही ये कहानी कई जग़ विद्यालेओं के पाठक्रम में भी होती है इसलिए क्या बिगार के डर से इमान की बात न कहोगे? कहते ही अलगू चौधरी याद आ जाते है साथ ही ये भी याद आ जाता है कि खाला के कहे इस एक वाक्य में जुमन का साथ देने के बदले इमानदारी दिखा देने की याद भी उन्हें दिला दी थी यहां अगले ही वाक्य में प्रेमचंद खुद ही कह देते हैं हमारे सोय हुए धर्म इमान की सारी संपत्ति लुट जाए तो उसे खबर नहीं होती, परंतु ललकार सुनकर वो सचेत हो जाता है, फिर उसे कोई जीत नहीं सकता। सवाल ये है कि आज ये बिगाड से डर से इमान की बात न कहोगे का बड़ा सा सवाल पूछेगा कौन। इस संदर में भारत के लाव कमीशन की ओर से बीपी जीवन रेटी के द्वारा उस समय के कानून मंतरी रहे जेट मलाली जी को भेजी गई 173 वी रिपोर्ट महतुपूर्ण हो जाती है। ये चिठी 13 अप्रेल 2000 की है और इसके साथ जुड़ी हुई रिपोर्ट प्रिवेंशन आफ टेरिरिस्म बिल 2000 पर थी। इस रिपोर्ट के तीसरे अध्याय में काफी कुछ ऐसा लिखा है जो महतुपूर्ण हो जाता है। इसमें कहा गया है कि आतंकवाद खुद में एक ऐसा कृत्य है जिसका उद्देश यही आम लोगों में डर फैलाना है। इसकी वजह से अपनी आखों के सामने हो रहे अत्याचार को देख कर भी वो मूग दर्शक बन जाती। वो पुलिस प्रशासन को इस संबद में कोई सूचना देने से ही चकने लगते हैं और सहीयोग करने से बचते हैं। ऐसे मामलों में गवाह नहीं मिलते क्योंकि लोगों को अपनी खुद की सुरक्षा, अपने परिवारों की सुरक्षा का डर लगा हो। इसके आगे ये रिपोर्ट बताती है कि पंजाब के आतंकवाद के दिनों में जज ऐसे डरे हुए थे कि वो आतंकवादियों के खिलाफ कोई मुकदमा अपनी अदालत में लेना ही नहीं चाते थे। रिपोर्ट ये भी कहती है कि जम्मू कस्मीर में अभी यानि अप्रेल 2000 में जब ये रिपोर्ट जमा हुई थी तब जैसे ही हालात हैं और इसकी वजह से आतंकियों के खिलाफ चल रहे मुकदमों में देरी हो रही है। ऐसे में स्वतंत्र सबूतों या फिर शांती काल जैसी अदालती कारवाई का होना व्यवहारिक नहीं लगता। इसी वजह से ऐसे कानून यानि पोटा की ज़रूरत है। ये रिपोर्ट Prevention of Terrorism Bill 2000 जो की पोटा नाम के कानून की तरह लागू हुआ था उसके बारे में थी और ये नियाया धीशों के डर की बात कर रहा है। हालिया दौर देखें, तब इस रिपोर्ट में नियाय धीशों और नियायक व्यवस्था में काम करने वालों की जिस डर की बात की गई है, वो विचित्र नहीं लगती। अगर धार्मिक मामलों से जुड़े वे फैसलों को देखा जाए, तो हम पाते हैं कि हाल के दौर में कई बार अदालतों ने मंदिरों में बली को रोकने का फैसला दिया है। ये तब है जबकि आप अपने अपने तरीके से धार्मिक रीती रिवाजों के पालन की छूट भारत का समविधान अनुछेद 25 के तहट सभी धर्म के लोगों को देता है। कभी जली कट्टू पर प्रतिबंद लगता है, तो कभी दही हांडी की उंचाईते होने लगती है। कि इतनी उंचाई होगी, ये सब कुछ तेह किया जाने लगता है। दूसरे परवों के सामें किस डर से लोग ये बातें भूल जाते हैं। अब ये तो मत कहिए कि डर नहीं होता था या न्याय अधिशों और कानून व्यवस्ता के लिए काम कर रहे लोगों को डर नहीं लगता। क्योंकि ये तो रिपोर्ट में लिखा हुआ अतत्य है, कभी 2000 में डर था और फिर 20 साल में डर खत्म हो गया, ऐसा तो किस रिपोर्ट में नहीं बताया है न, बताया है क्या, 6 महिने तक शाहीन बाग इलाके को जाम रखकर पूरी दिल्ली को बंधक बनाये रखा जाता है और फिर विकास सर्मा जैसे किसी सरकारी कर्मचारी की हत्याएं होती रहें, उस समय कुछ नजर नहीं आता, कोई खुद को किसान बता कर दिल्ली पहुचने वालों का रास्ता रोकते और वो अदालतों को दिखे ही न, वहीं पठाकों से होने वाला प्रदूशन दिखने लगे, लेकिन पराली जलाने जैसे, निर्मान से जुड़े, जो भी बड़े कारण है, वो न दिखें तो क्या सोचा रहें, ऐसा कैसे हो सकता है कि हर बात पर सवाल करने वाले ये न पूछें कि 26 जनवरी 2021 को जो दिल्ली में पुलिस कर्मियों के साथ हो रहा था, वो आखिर था क्य हर बार जब कोई रिटायर होता है, तो उसे अचानक याद आने लगता है कि न्याएक प्रक्रिया में सुधारों की जरूरत है, इसके बाद भी न्याएक विवस्था फिरंगियों के दौर जैसी चलती-चली आ रही है और आगे भी चलती-चली जा रही है, ये बार-बार द संत्र में तो नहीं चलता, अगर विधाईका से, कारेपालिका से और पत्रकारिता से भी सवाल किये जा सकते हैं, तो न्याएपालिका को सीजर्स वाइफ की तरह सवालों से परे नहीं माना जाना चाहिए, बार-बार की ऐसी स्थितियों से उमीद है कि नींद खुलेगी, का